दोस्तों नमस्कार आज हम बात करेंगे कि पार्ट टाइम काम करके कैसे आप नेट और मार्केटिंग में करोड़ पती बन सकते हैं देखिए आपने भीकारी को देखा होगा एक भीकारी और एक करोड़ पती में फर्क क्या होता है हर किसी के पास 24 गंटा होता है लेकिन कोई एक भीकारी क्यों होता है और कोई एक करोड़ पती क्यों होता है भीकारी क्या करता है अपना टाइम को भीक मांगने में लगाता है और करोड़ पती क्या करता है अपना टाइम को पैसा बनाने में लगाता है हम सबका सपना है, हम सबका ड्रीम है, लेकिन अगर राइट भाइकिल नहीं है, तो सपना पूरा नहीं होगा माल लीजी आपको डेली जाना है, आप कैसे जाएंगे, ट्रेन में जाएंगे, अमरिका जाना है, कैसे जाएंगे, ट्रेन में जाएंगे, लेन में जाएंगे हम क्या करते हैं ऐसे राइड भाई किल चूज नहीं करते हैं हमको जाना अमरिका है हम साइकिल पगड़ते हैं बहुत बड़ा बड़ा ड्री में सर्विस करते हैं या चोटा मोडा बिजनेस करते हैं नेट्वार मर्केटिंग में अगर आप 5 साल सही धंग से काम करेंगे बहुत चोटा चोटा काम है लेकिन लोग सफल क्यों नहीं होते हैं क्योंकि वो लोग लगातार काम नहीं करते हैं आपने वो बात सुना होगा ठीक है पानी भी अगर टपकता रहे तो पत्थर को भी गड़ा कर सकता है यह और मार्कटिंग बहुत आसान चीज है लेकिन लोग लगातार काम नहीं करते हैं दो चार पांच लोगों से बात किया फिर छोड़ देते हैं बोलते हैं छोड़ो मेरे से नहीं होगा लेकिन आपको लगातार काम करना है काम क्या करना है देखिए जैसे कि आप सबका पास 24 गंटा टाइम रहता है 12 गंटा आपका चला गया खाना पीना सोना सब में चला गया 8 गंटा आपका नोटरिया विजनस में चला गया बाकि जो चार घंटा है उसे आप कैसे यूज करते हैं अगर उसको लगातार आप चार घंटा टाइम पांच साल तक यूज करते हैं और छे स्टेप अगर करते हैं तो नेटवर्म अरकेटिंग में आप कम से कम करड़ोपती रहेंगे क्या है छे स्टेप आपका जो भी सपना है लिखिए दिमाग में रहने से नहीं होगा आपका जो भी सपना है आपको लिखना पड़ेगा ड्रिम बूग बनाना पड़ेगा फिर लोगों का list, जिनको आप जानते हैं, list बनाएए, लोगों से appointment लेके उनको मिलिये, फिर अपना presentation दीजिए, जो भी plan है, आप presentation दीजिए, जो लोग मना करते हैं, product दीजिए, कोई मना नहीं करेगा product के लिए, आप product दीजिए, फिर जो लोग interested होते हैं, उनको sign up कराईए औ और उनके सपने के लिए आप काम कीजिए, आप देखेंगे यही काम उनको मिटिंग में ले जाएए, उनका वीजन बढ़ा होगा, और यही काम अगर आप लगातार पांच साल तक करते हैं, तो आप कम से कम करणोपती रहेंगे, ओके, थैंक यू.